दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस में आए नए बदलाव के बारे में। जैसा कि आपको पता है, न्यू अकाउंट ओपन करते समय Mobile Verification कंपलसरी होता है, लेकिन बैंक ने अभी कुछ बदलाव किए हैं। सबसे पहले जो बैंक ने अभी बदलाव किया है वो है इंस्टेंट अकाउंट ओपनिंग में। इंस्टेंट अकाउंट ओपन करते समय अगर आप कस्टमर का वो ही मोबाइल नंबर जो उसके आधार में लगा हुआ है डालते हो तो आपको Mobile Verification करने ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसका वेरिफिकेशन आधार के माध्यम से हो जाएगा। Mobile Verification आपको तभी करना होगा जब आप कोई दूसरा मोबाइल नंबर जो उसके आधार में नहीं लगा हुआ है डालते हो तो। इसी तरह माइनर अकाउंट में भी अभी Mobile Verification का ऑप्शन खत्म कर दिया गया है। अब आप जब भी कस्टमर क्रिएशन से कोई माइनर खाता खोलते हो तो आपको मोबाइल नंबर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप माइनर कस्टमर का खाता बिना मोबाइल नंबर के ओपन कर सकते हो। आपको यहाँ मोबाइल नंबर कंपलसरी का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, लेकिन जैसे ही आप कस्टमर की उम्र डालकर आगे बढ़ेंगे आपके सामने से कंपलसरी का निशान हट जाएगा। और अगर कस्टमर की उम्र 18 प्लस है तो ये निशान फिर से शो होने लगेगा। आपको ये अपडेट कैसे लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें।